हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एनी exam में। गाइस, आज की इस वीडियो में हम SSC MTS 2023 के लिए मैथ के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। ये डे वन है। हमने लास्ट वीडियो में जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया था, 25 क्वेश्चंस को देखा था और इस वीडियो में हम मैथ के 10 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो चैनल पे व्यूवर्स हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे चैनल की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या फिर किसी चीज़ की इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है इस वीडियो में तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो के एंड में कि ये इंप्रूवमेंट करना चाहिए, तो हम उसके अकॉर्डिंग वो इंप्रूवमेंट करेंगे और आपके लिए और अच्छा और बेहतरीन मटेरियल लेके आएंगे। तो आज की इस वीडियो में हम 26 जुलाई का जो पेपर हुआ था लास्ट ईयर उसको अटेम्प्ट करेंगे, उसके 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं। आज का हमारा मैथ का डे वन का फर्स्ट क्वेश्चन जो कि previous year paper से रिलेटेड है। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है कि the selling price of 15 oranges is the same as the cost price of 19 oranges. कह रहा है कि 15 ऑरेंजेस का जो सेलिंग प्राइस है वो 19 ऑरेंजेस के कॉस्ट प्राइस के इक्वल है। इस पहले तो हम इस पेपर को थोड़ा सा आ, हिंदी में कर देते हैं, हिंदी में ट्रांसलेट कर देते हैं। कह रहा है कि 15 जो संतरे हैं, 15 संतरों का विक्रय मूल्य 19 संतरों के क्रय मूल्य के बराबर है, तो हमें लाभ प्रतिशत बताने बताना है कि कितना अप्रोक्सीमेटली आपको कितना प्रॉफिट हुआ। तो सबसे पहले इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए आपको क्या करना है, कह रहा है कि 15 संतरों का विक्रय मूल्य यानी कि 15 जो भी संतरे हैं उनका सेलिंग प्राइस वो बराबर है, एसपी जो बराबर है वो 19 19 संतरों के क्रय मूल्य के बराबर, तो यहाँ सीपी आ जाएगा। तो यहाँ से एसपी यानी कि विक्रय मूल्य यहीं पर रहेगा और सीपी यानी कि क्रय मूल्य नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 19 बटे में कितना 15, 19 यहीं पर रहेगा और 15 यहाँ आ जाएगा। यानी कि अगर हम यहाँ से देखें तो सेलिंग प्राइस बेच कितने में रहा है वो उन्नीस रुपये में और खरीद कितने में रहा है पंद्रह रुपये में। तो पंद्रह की चीज़ उन्नीस में बेच रहा है तो कितने का लाभ कमा रहा है, ये कमा रहा है कितने का, चार रुपये का लाभ कमा रहा है। और चार रुपये का लाभ किस पे कमा रहा है, आपके क्रय मूल्य पे। तो प्रॉफिट परसेंट यानी कि लाभ प्रतिशत आपको निकालना है। तो प्रॉफिट कितना कमा रहा है चार पे, कितने पे, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है पंद्रह प्रतिशत, तो चार पंद्रह का कितना प्रतिशत है। तो जब हम इसकी कटिंग करेंगे, इसको देख लेते हैं इसकी कटिंग करके कितना आएगा। तो जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो ये फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन यहाँ पर कट जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन जीरो, तो ये हो जाएगा एट्टी बाई थ्री। और एट्टी बाई थ्री अप्रोक्सीमेशन में कितना होता है, ये होता है छब्बीस पॉइंट सतासठ परसेंट। छब्बीस पॉइंट सतासठ परसेंट का क्या होगा, उसे प्रॉफिट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। देख लेते हैं क्या ये ऑप्शन सही है। जी हाँ दोस्तों, छब्बीस पॉइंट सतासठ परसेंट का क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है कि एक कार्यक्रम में पंद्रह सौ अतिथि हैं, जिनमें से अट्ठाईस परसेंट वयस्क हैं, चौंसठ परसेंट वयस्क महिलाएं हैं और शेष बच्चे हैं। तो कार्यक्रम में कुल बच्चों की संख्या आपको बतानी है कितनी होगी। ठीक है, तो कार्यक्रम में कुल बच्चों की संख्या यहाँ पर आपको ज्ञात करनी है कितनी है। तो पंद्रह पाँच सौ अतिथि आए हैं, यानी कि पाँच सौ टोटल मेंबर्स हैं और अट्ठाईस परसेंट उसमें क्या है, वयस्क हैं और पुरुष वयस्क हैं और चौंसठ परसेंट वयस्क महिलाएं हैं, तो शेष बच्चे हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो हमें पता है कि पूरे जो वयस्क होंगे वो कितने होंगे, पूरी पार्टी में कितने मेंबर होंगे, सौ परसेंट मेंबर होंगे, जिसके अंदर अगर मेल की बात करें तो वो कितने हैं, चौंसठ परसेंट मेल हैं। फीमेल की बात करते हैं तो वो कितनी है, सॉरी मेल की अगर हम बात करते हैं तो मेल है आपके पास, अगर मेल की बात करें तो मेल है अट्ठाईस परसेंट, फीमेल कितनी है चौंसठ परसेंट और बाकी कितने बच गए, चिल्ड्रन यहाँ पर बच गए। तो अट्ठाईस में अगर मैं चौंसठ ऐड करता हूँ तो हमारे पास बनता है कितना, अट्ठाईस में अगर हम चौंसठ को ऐड करेंगे तो ये आ, हमारे पास टोटल कितना बन जाएगा, नाइन्टी टू बन जाएगा। और नाइन्टी टू में से हंड्रेड में से नाइन्टी टू गया तो हमारे पास जो बच्चे रह जाएंगे वो रह जाएंगे आठ परसेंट। तो हमारे पास जो बच्चे हैं वो कितने हैं, आठ परसेंट हैं। किसका आठ परसेंट, जो अतिथि आए थे उनका। तो पाँच सौ का हम क्या करेंगे, सिंपल सिंपल आठ परसेंट निकाल देंगे। तो पाँच सौ का आठ प्रतिशत अगर हम यहाँ पर फाइंड करते हैं तो पाँच अट्ठे कितना होता है, चालीस होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि चालीस जो थे पार्टी में कितने थे, क्या थे, बच्चे थे। तो इसका आंसर देख लेते हैं क्या ये सही है। जी हाँ दोस्तों, ये आंसर सही है। तो फोर्टी जो बच्चे थे वो सही थे, तो इस पार्टी में जो थे वो बच्चे आए थे। और इसका जो आंसर दिया है, कितने लोगों ने इसका सही आंसर दिया, सिर्फ सेवेंटी नाइन परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहली घनात्मक पचास घनात्मक सम संख्याओं का औसत कितना होगा। पहली पचास, आपसे यहाँ पर पूछ रहा है कि पहली पचास घनात्मक संख्याओं का औसत, घनात्मक मतलब आपके पास सम संख्याएं कौन सी हैं, घनात्मक सम संख्याएं। और, और हमें पता है कि जो एवरेज होती है यानी कि औसत होती है, average of n even number, average of n even number, n सम संख्याओं के औसत का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन प्लस वन। सीधा सीधा इसका फॉर्मूला आपने लगाना है कि average of n even number is equal to n plus one होता है। तो कितनी घनात्मक सम संख्याएं हैं, पचास, तो हम क्या करेंगे, एन की जगह पचास पुट कर देंगे, तो ये आ जाएगा पचास प्लस एक कितना हो जाएगा, इक्यावन। तो इनका जो औसत हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, इक्यावन जो है पहली पचास घनात्मक सम संख्याओं का क्या होता है, औसत होता है। और इसका आंसर बच्चों सिर्फ इकतालीस परसेंट लोगों ने इसका आंसर सही किया है, बाकी सबका गलत है। इकतालीस परसेंट लोगों ने इसका आंसर सही किया है, तो आप कंपटीशन देख सकते हैं कितना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा बच्चों। इसी तरह की और वीडियोस के लिए हम आपके लिए लेके आते रहेंगे, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इकतालीस परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है कि एक व्यक्ति एक व्यक्ति जो है वो चार सौ रुपये की कोई चीज़ खरीदता है, खिलौना खरीदता है और पंद्रह परसेंट हानि पर बेच देता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाभ हानि से है ये कि खिलौने का विक्रय मूल्य, आपको सेलिंग प्राइस यहाँ पर पूछ रहा है, और हमें पता है कि सेलिंग प्राइस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है क्रय मूल्य मल्टीप्लाई बाय सौ प्लस माइनस प्रॉफिट या फिर लॉस डिवाइडेड बाय सौ होता है। तो हमारे पास क्रय मूल्य कितना है, हमें पता है कि कितने में खरीदी गई है, चार सौ रुपये में चीज़ खरीदी गई है, तो सौ हानि में बेच रहा है तो सौ माइनस आ जाएगा यहाँ पर कितना, पंद्रह डिवाइड बाई कितना, सौ। तो ये हो जाएगा चार सौ मल्टीप्लाई बाय सौ में से पंद्रह गई कितना होता है, पचासी डिवाइड बाय कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, जी डबल जीरो से ये कैंसिल हो जाएगा और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे पचासी को चार से तो ये आपके पास आ जाएगा तीन सौ चालीस रुपये, यानी कि ऑप्शन नंबर कितना आ जाएगा, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री तीन सौ चालीस रुपये में वो उसे क्या करेगा, बेचेगा। तो देख लेते हैं क्या ये आंसर सही है। जी हाँ दोस्तों, ये आंसर सही है, तीन सौ चालीस रुपये में ये आपका जो था खिलौना वो बिक जाएगा और सिर्फ बयासी परसेंट यानी कि एट्टी टू परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया है। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है कि एस वन एस टू परस्पर एक कार्य को अट्ठारह दिन में पूर्ण कर सकते हैं, एस टू एस थ्री परस्पर उसी कार्य को सत्ताईस दिन में कर सकते हैं, एस थ्री एस वन चौवन दिन में कर सकते हैं। तो आपसे ये पूछ रहा है कि कुल तीन परस्पर कार्यरत हुए तो कार्यरत रहे तो पचास परसेंट कितने दिनों में पूर्ण हो सकता है। तो आपसे ये कह रहा है कि एस वन और एस टू अगर मिलके काम करते हैं तो अट्ठारह दिन लगेंगे, एस टू और एस थ्री अगर मिलके काम करेंगे तो काम करने में सत्ताईस दिन लगेंगे, और एस थ्री और एस वन अगर काम करेंगे तो काम करने में चौवन दिन लगेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेते हैं, आपका काम निकाल लेते हैं। यहाँ पर आ जाएगा वर्क, इनका एलसीएम लेंगे अगर जब हम, तो इनका जो एलसीएम आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास चौवन, फिफ्टी फोर आ जाएगा। इसका जो एलसीएम आ जाएगा वो आ जाएगा फिफ्टी फोर। इसके बाद इनकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं, क्षमता निकाल लेते हैं। यह आ गया वर्क, मिडल में आता है वर्क, और यहाँ पर आ जाएगी इनकी क्षमता। तो क्षमता का फॉर्मूला हमें पता है कि काम अपॉन में आ, क्या होता है, वर्क अपॉन में टाइम होता है। तो चौवन बटे अठारह करते हैं तो इनकी क्षमता आ जाएगी तीन, चौवन बटे सत्ताईस करेंगे तो इसकी क्षमता आ जाएगी दो, और चौवन बटे चौवन करेंगे तो इनकी क्षमता कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। तो इनकी क्षमता आ गई। कह रहा है कि ये पूरे काम का पचास प्रतिशत कितने दिन में करेंगे, तो पूरा काम कितना है चौवन, और अगर मैं चौवन का पचास प्रतिशत मतलब आधा निकालूं तो कितना काम करना है इन्होंने, सत्ताईस काम करना है। और टोटल क्षमता कितनी आई, तीन प्लस दो पाँच होता है, और एक कितना हुआ छः, टोटल क्षमता कितनी आ गई, छः आ गई, ठीक है ना। टोटल क्षमता कितनी आ गई, छः आ गई, छः नहीं आई एक्चुअली ये जो छः क्षमता आई है ये कितने की क्षमता आई है अगर हम देखें तो, अगर मैं इनको ऐड करता हूँ, मैं दूसरे कलर से आपको शो करता हूँ, ठीक है ना। तो अगर मैं इनको देखूँ तो एस वन, ये एस वन अगर मैं इन सबको ऐड करूँ तो दो बार क्या आ जाएगा, दो बार एस वन आ जाएगा, दो बार एस टू आ जाएगा और दो बार क्या आ जाएगा, एस थ्री आ जाएगा। और इनकी अगर मैं क्षमता को ऐड करूं तो कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी। तो क्षमता कितनी है, छः। तो यहाँ से तीनों की क्षमता मिला के S one plus S two plus S three की जो क्षमता हो जाएगी वो छः बटे दो, यानी कि कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। तो आपको इनका टाइम निकालना है और टाइम का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, वर्क अपॉन एफिशिएंसी होता है। वर्क कितना करना है उन्होंने, सत्ताईस, आधा काम करना है, कितने की क्षमता से करेंगे, तीन की क्षमता से। तो ये कटेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन में सत्ताईस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो नौ दिन में ये क्या करेंगे, अपना पूरा काम कंप्लीट कर लेंगे। देख लेते हैं क्या ये ऑप्शन सही है। जी हाँ दोस्तों, नौ दिन में ये पूरा काम क्या हो जाएगा, सही अपना कंप्लीट हो जाएगा। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव और इसका आंसर सिर्फ sixty percent, sixty one percent लोगों ने अपना जो है इनका आंसर सही किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कह रहा है कि करुणा ने, करुण ने वरुण से बारह सौ रुपये उधार लिए तथा तरुण से पंद्रह सौ, पंद्रह हजार रुपये उधार लिए। करुणा ने किसने उधार लिए? करुणा ने लिए हैं किससे? वरुण से लिए हैं कितने उधार? बारह हजार, और तरुण से लिए हैं पंद्रह हजार। समान वार्षिक ब्याज दर, दोनों जगह वार्षिक दर जो है वो समान है। तो वरुण से लिए हैं कितने? बारह हजार उधार लिए हैं, और तरुण से लिए हैं कितने? पंद्रह हजार उधार लिए हैं। किसने लिए हैं? करुण ने। दोनों की दर जो है वो समान है, मतलब अगर यहाँ पर ब्याज दर आर परसेंट है तो यहाँ भी कितनी है? आर परसेंट है। दोनों का जगह टाइम भी सेम है। यहाँ पर दो साल के लिए लिए हैं तो यहाँ भी कितने साल के लिए लिए हैं? दो वर्ष के लिए उधार लिए हैं। यदि करुण दो वर्ष के अवधि के अंत में, यदि जो करुण है वो दो वर्ष की अवधि के अंत में वरुण को कितना ब्याज देता है? सोलह सौ अस्सी। तो यहाँ पर जो साधारण ब्याज है वो कितना है? सोलह सौ अस्सी है। सोलह सौ अस्सी ब्याज है। तो आपको बताना है कि वो तरुण को कितना ब्याज देगा, दो वर्ष की अवधि के अंत में तरुण को कितना ब्याज देगा। तो यहाँ पर आपको ब्याज निकालना है। तो इसका मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ कैसे इस क्वेश्चन को आपने करना है एकदम से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर मैं इसको शॉर्टकट में बताऊं तो हमें पता है कि उसने वरुण से कितना ब्याज लिया है, बारह हज़ार ब्याज लिया है आर परसेंट पे दो साल के लिए। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो मैं ये देख लेता हूं कि ब्याज कितना निकलेगा। तो अगर मैं यहाँ पर देखता हूं तो वो वरुण से बारह हज़ार पे उधार लेता है, आर परसेंट पे लेता है दो साल के लिए। तो हम देख लेते हैं कितना ब्याज निकलेगा। तो जब इसको मैंने कटिंग करा तो दो सौ चालीस आर का ब्याज निकलेगा। दो सौ चालीस आर का क्या निकलेगा? ब्याज निकलेगा। तो दो सौ चालीस आर की अगर मैं वैल्यू बात करूं तो दो सौ चालीस आर की जो वैल्यू है वो कितनी है? वो है सोलह सौ अस्सी। दो सौ चालीस आर की जो वैल्यू है वो है सोलह सौ अस्सी। हम देख लेते हैं कि तरुण से कितना ब्याज मिलेगा। तो अगर तरुण का निकालें तो तरुण में से कितने रुपए उधार लिए? पंद्रह हज़ार रुपये उसने उधार लिए आर परसेंट पे और दो साल के लिए लेगा। तो देख लेते हैं कितना ब्याज मिलेगा इसको यहाँ से। तो यहाँ से इसको मिलेगा तीन सौ आर. तो हमें पता है कि दो सौ चालीस आर की वैल्यू किसके बराबर है? सोलह सौ अस्सी के। तो एक आर की वैल्यू किसके बराबर होगी? ये हो जाएगी सोलह सौ अस्सी बटे में कितना? दो सौ चालीस आर, ठीक है ना, दो सौ चालीस हो जाएगी एक आर की वैल्यू। और कितने आर की वैल्यू निकालनी है? तीन सौ आर की हमें वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करेंगे, तीन सौ आर की वैल्यू निकाल देंगे। तो ये हो जाएगा सोलह सौ अस्सी बटे दो सौ चालीस मल्टीप्लाई बाय तीन सौ आर. इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो आपके पास सीधा सीधा आपके पास आपको आंसर मिल जाएगा। तो आंसर क्या आएगा, इसे कटिंग करते हैं, जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। तीन एकम में तीन डबल जीरो, तीन अट्ठे चौबीस होता है, आठ एकम में आठ, आठ दूनी सोलह, आठ एक कितना हो जाएगा ये इक्कीस सौ रुपये आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपका साधारण ब्याज से था ये। तो इसका जो ब्याज मिलेगा तरुण को कितना मिलेगा, इक्कीस सौ रुपये इसका ब्याज मिलेगा। तो देख लेते हैं क्या ये हमारा आंसर सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड इक्कीस सौ रुपये। जी हाँ दोस्तों, और सिर्फ इक्यावन तिरपन परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया, सिर्फ तिरपन परसेंट लोगों इसका आंसर सही कर पाए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसी तरह के और क्वेश्चंस के लाने के लिए और वीडियो अगर पसंद आए हैं तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट पर, देख लें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहता है कि एक पुलिसकर्मी 200 मीटर की दूरी पर, कहता है कि एक पुलिसकर्मी है जो 200 मीटर की दूरी पर एक चोर को देखता है और उसका पीछा करना शुरू करता है। यानी कि यहाँ पर पुलिस वाला खड़ा है और यहाँ पर खड़ा है थीफ यानी कि चोर, यहाँ पर चोर खड़ा है और इनके दोनों के बीच की दूरी है 200 मीटर। कह रहा है कि पुलिस की जो गति है वो है 9 मीटर पर सेकंड, पुलिस की ये गति है, और जो चोर की गति है वो भी इसी डायरेक्शन में जाएगा, उसकी गति है 7 किलोमीटर, सॉरी किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, और इस चोर की जो स्पीड है वो भी किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, ठीक है। तो ये है इनकी स्पीड, किसकी, भागने की स्पीड है इनकी ये, ठीक है। तो ये है आपके पास 9 किलोमीटर पर आवर। दोनों की समान दिशा, समान दिशा में स्पीड क्या होती है हमें पता है कि माइनस होती है, समान दिशा में स्पीड माइनस होती है। तो हमें क्या निकालना है, टाइम निकालना है, और हमें टाइम का फॉर्मूला पता है। टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस दोनों के बीच की दूरी कितनी है 200, दोनों के समान दिशा है तो 9 माइनस में कितना करेंगे, 7 करेंगे, ये किलोमीटर पर आवर में है। और हमें पता होना चाहिए कि किलोमीटर पर आवर से अगर आपको मीटर पर सेकंड में जाना है तो हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं, पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। तो हम इसे पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा 200 बटे में कितना, सात में से नौ में से सात गए दो, दो इंटू में पाँच बटे अट्ठारह, अट्ठारह ऊपर चला जाएगा। तो इसको देखते हैं आगे सॉल्व करते हैं, तो 200 इंटू में अट्ठारह बटे में कितना आ जाएगा 10, कटिंग करेंगे 0 से ये 0 कैंसिल हो जाएगी, तो ये आ जाएगा 360 सेकेंड। और 360 सेकंड का मतलब हमें पता है कितना होता है, 6 मिनट होता है। अगर मैं इसको 60 से डिवाइड करूंगा तो 6 मिनट आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। और सिर्फ 40% लोगों ने इसका सही आंसर किया। और देख लेते हैं क्या हम 40% में आते हैं, क्या हमारा आंसर सही है। तो अगर देखते हैं इसका आंसर सही है कि नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए पे क्लिक करते हैं, तो जी हाँ दोस्तों 6 मिनट इसका सही आंसर हो जाएगा। तो 6 मिनट में वो पुलिस वाला जो है वो चोर को पकड़ लेगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कह रहा है कि सात किलो सात सेंटीमीटर की आधार त्रिज्या, सात सेंटीमीटर की आधार त्रिज्या और आठ सेंटीमीटर की तिर्यंक ऊंचाई वाले शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। सात सेंटीमीटर की आधार त्रिज्या एक शंकु का, शंकु आपका ऐसा होता है, ये आपका शंकु होता है, इसकी आधार त्रिज्या यानी कि ये कितनी है, सात है, और इसकी तिर्यंक ऊंचाई, तिर्यंक ऊंचाई कितनी है, आठ सेंटीमीटर, ये आठ है, ये होती है तिर्यंक ऊंचाई, और ये होती है आधार, ठीक है। तो इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है, और यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया हमें ज्ञात करना है। और कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, शंकु का पाई आर एल होता है। पाई की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी, बाईस बटे सात दे रखी है, और आर यानी कि त्रिज्या हमें पता है सात है, और तिर्यक ऊंचाई हमें पता है कितनी है, आठ है। तो सात से सात यहाँ कैंसिल हो जाएगा, और ये कितना आ जाएगा हमारे पास, अब एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। देख लेते हैं क्या हमारा ये आंसर सही है। तो जी हाँ दोस्तों, ये हमारा आंसर बिल्कुल सही है, और सिर्फ पचास परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर किया है। तो एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर इसका सही आंसर आ जाएगा। आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है कि P one, P two, P three हमारे पास क्या औसत कितना है, पचास है। पी वन का मान इसी औसत का आधा है, तो हमारे पास तीनों का जो औसत है P one plus P two plus P three, ये तीन नंबर हैं, इन तीनों का औसत कितना है, पचास है। तो P one plus P two plus three P three की अगर हम वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, पचास गुणा में तीन, कितना आ जाएगा, ये डेढ़ सौ आ जाएगा। तो हमारे हमें ये पता लग गया है कि पी वन जमा पी टू जमा पी थ्री करेंगे तो कितना आएगा, डेढ़ सौ आ जाएगा। और कह रहे हैं कि इस पी वन का जो मान है वो औसत का आधा है, तो पी वन का मान औसत का आधा, औसत कितनी है पचास, पचास का आधा करेंगे तो मान कितना आ जाएगा इसका, पच्चीस आ जाएगा। तो पी वन की जगह पच्चीस रख देंगे तो पच्चीस plus P two plus P three की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ जाएगी, डेढ़ सौ माइनस डेढ़ सौ आ जाएगा। यहाँ से ये पी पी टू की हमने की जगह क्या रख दिया, पी वन की जगह हमने पच्चीस रख दिया, तो यहाँ से P two plus P three की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, डेढ़ सौ माइनस में क्या कर देंगे, पच्चीस हम माइनस कर देंगे। तो डेढ़ सौ में से अगर हम पच्चीस को माइनस करेंगे तो कितना रह जाएगा, एक सौ पच्चीस रह जाएगा। तो P two plus P three का जो जोड़ आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस। इसका औसत हमें निकालना है, तो औसत निकालने के लिए क्या करेंगे, दो संख्याएं हैं तो हम क्या करेंगे, दोनों को इसके हम औसत निकालने के लिए एक सौ पच्चीस को दो से भाग कर देंगे। तो ये कितना कितना आ जाएगा, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। ऑप्शन नंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये था इसका ऑप्शन नंबर फोर। देख लेते हैं क्या हमारा आंसर ये सही है। तो जी हाँ दोस्तों, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये इसका और इसका आंसर जो है सिर्फ सिक्सटी टू परसेंट लोगों ने ही इसका आंसर दिया है। तो बासठ पॉइंट पाँच इसका आंसर है और सिर्फ बासठ परसेंट लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। ठीक है, और गाइज आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। इसी तरह की और सीरीज हम जब तक आपका एग्जाम नहीं होता हम आपके लिए सीरीज लाते रहेंगे, पेपर्स लाते रहेंगे। बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, जैसा आपको यहाँ दिख रहा है छब्बीस जुलाई दो हज़ार बाईस का ये पेपर है शिफ्ट वन का। ठीक है, बढ़ते हैं आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, बोर्ड मास का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं, कहता है कि पच्चीस प्लस बारह माइनस दो प्लस ब्रैकेट, फिर ब्रैकेट चार भाग दो ब्रैकेट क्लोज, then again bracket. तो पहले हमारे पास हमें पता है कि हमारे पास जब हम बोर्ड मास के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो बोर्ड मास के अकॉर्डिंग पहले भाग होता है। तो पहले हम इसको भाग चार को दो से भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो पच्चीस प्लस बारह माइनस दो जमा कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा और पच्चीस में से और जमा बारह करें तो कितना आता है, सैंतीस आता है। और इसका आंसर सिर्फ छियासी परसेंट लोगों ने दिया है। और देख लेते हैं कि हम छियासी परसेंट में आते हैं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सैंतीस। तो ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ दोस्तों सैंतीस परसेंट इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो गाइज ये थे हमारे पास मैथ के दस important question, ten important very very important question जो कि आपके एसएससी MTS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 26 जुलाई का ये पेपर था, previous year paper था। तो इसी तरह से हम बाकी previous year paper की भी प्रैक्टिस करते रहेंगे जब तक आपका exam नहीं हो जाता। मैथ हो, रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, तो इस तरह से हम सीरीज़ आपके लिए लाते रहेंगे। तो बने रहिएगा हमारे साथ अपने पेपर तक, आपकी प्रिपरेशन बहुत बेहतरीन हो जाएगी, आपको हर तरह के क्वेश्चन हम करवा देंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को अभी यहीं तक पर हम रैप अप करते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.